नमस्कार दोस्तों, आप सभी का फिर से एक बार स्वागत करता हूँ इस नए वीडियो में। जैसे कि मैंने आपको कहा था कि हम एक zoom के ऊपर एक सीरीज़ बना रहे हैं जहाँ पे आपको हम सिखाएंगे कि कैसे zoom का इस्तेमाल किया जाता है। ओके, सो पहले वीडियो में हमने आपको बताया था कि किस तरह से आप मीटिंग तैयार कर सकते हो, है ना, zoom का मीटिंग किस तरह से आप तैयार कर सकते हो। और वो zoom का मीटिंग तैयार करने के बाद अभी हम आपको आज सिखाने वाले हैं कि किस तरह से उस मीटिंग को आप उस मीटिंग में आईडी, you know जो आप ईमेल आईडीज़, मोबाइल नंबर और नाम, सिटी, ये कैसे कलेक्ट कर सकते हो, ठीक है ना। आपके जो पार्टिसिपेंट होते हैं, जो लोग आपका zoom का मीटिंग अटेंड करते हैं, उनका डेटा कैसे ले सकते हो, ठीक है। चलिए तो हम स्टार्ट करते हैं अभी। आ, इसको मैं थोड़ा छोटा कर देता हूँ, जस्ट अ मिनट। ओके चलो, सो ये आ, मीटिंग है आपके सामने। इस तरह से zoom का जो इंटरफेस है वो ओपन हो जाएगा, जैसे कि आपको दिख रहा होगा अभी ये इंटरफेस। इसमें हमने एक डेमो मीटिंग क्रिएट किया था, प्रीवियस में जाके देखेंगे जो डेमो वाला मीटिंग होगा वो ये है हमारा डेमो मीटिंग। ओके, ये वीडियो मेकिंग डेमो। सो अभी एक ध्यान देना है आपको यहाँ पे, देखो ये ये आ, जो अपकमिंग है, यहाँ पे जो मीटिंग होती है वो मीटिंग वो होती है जो आने वाली है, ठीक है ना। जो मीटिंग कल है, परसों है, वो मीटिंग अपकमिंग में दिखती है, और जो मीटिंग ऑलरेडी हो चुकी है वो आपको प्रीवियस में दिखती है। कहाँ पे दिखती है? प्रीवियस में दिखती है, ठीक है। सो अभी एक चीज़ यहाँ पे समझेंगे हम, जो आपका पुराना वाला मीटिंग है उसको हम ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे जैसे कि मैंने आपको बोला था कि यहाँ पे हम रिक्वायर्ड करेंगे रजिस्ट्रेशन। ओके, रजिस्ट्रेशन रिक्वायर्ड करेंगे। अगर आपने पहला वीडियो नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन में पहले वीडियो की लिंक आ रही है, उस वीडियो को पहले देखिए, वही लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिलेगी। उस वीडियो को आप पहले देखिए, बाद में ये वीडियो देखिए, ताकि आपको ज़्यादा क्लैरिटी आएगी, ठीक है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे ये रिक्वायर्ड किया था हमने, इसलिए रिक्वायर्ड किया था क्योंकि जो भी लोग हमारे सेशन को अटेंड करेंगे हमें उनका रिपोर्ट चाहिए। हमें ये पता होना चाहिए कि कितने लोगों ने अटेंड किया, कितने समय तक वो हमारे वेबिनार में या फिर हमारे ऑनलाइन मीटिंग में थे, और उनका ईमेल आईडी क्या है, उनका फ़ोन नंबर क्या है, ठीक है। सो यहाँ से हम वो देख सकते हैं। इसको पहले मैं एडिट कर लेता हूँ इस मीटिंग को, और इसका डेट मैं चेंज कर लेता हूँ। इसमें मैं कल का डेट डाल देता हूँ, ठीक है। मैंने कल का डेट डाल दिया, इसको कर दिया मैंने सेव, ठीक है। अभी सेव जैसे भी किया मैंने, तो ये जो मीटिंग है मेरी ये अपकमिंग में आ जाएगी। देखो पहले ये वाली जो मीटिंग थी ये प्रीवियस में थी, अभी ये वीडियो मेकिंग डेमो वाली मीटिंग जो है वो अपकमिंग में आ गई। अपकमिंग में जब वो आती है उसके बाद आपको क्या करना है, वीडियो मेकिंग वेबिनार इस पर क्लिक करना है। सिंपली इस पर क्लिक किया, नीचे आना है आपको।
ओके, यहाँ पे देखिए आपको ये रजिस्ट्रेशन वाला एक फॉर्मेट दिखेगा। जिन लोगों का zoom पेड है उन्हीं को शायद ये ऑप्शन दिखेगा, जिनका zoom फ्री है उनको ये ऑप्शन नहीं दिखेगा, ठीक है। सो मेक श्योर कि आपका zoom जो है वो पेड होना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए रजिस्ट्रेशन है, यहाँ पे ज़ीरो दिख रहा है अभी, यानी एक भी रजिस्ट्रेशन इस मीटिंग के लिए नहीं हुआ है। अभी ऑटोमेटिकली अप्रूव जो है इसके सामने अगर देखेंगे आप तो आपको एक एडिट का बटन दिखाई देगा। इस एडिट वाले बटन को क्लिक कीजिए और यहाँ पे तीन ऑप्शन है, registration, questions and custom questions. तो यहाँ पे क्वेश्चंस पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे देखो लास्ट नेम और ईमेल आईडी, लास्ट नेम और फर्स्ट नेम जो भी है वो ऑटोमेटिकली वहाँ पे रहता है। समटाइम्स ईमेल आईडी भी ऑटोमेटिकली रहता है। आपको ऐड क्या करना है, फ़ोन नंबर, सिटी, ये चीज़ें आपको ऐड करनी होती है, या फिर प्रोफेशन क्या है, इंडस्ट्री कौन सी है, वो सारी चीज़ें। तो जो भी आपको ऐड करना है वो यहाँ पे टिक कर लीजिए। जैसे कि मुझे सिटी ऐड करना है तो मैं सिटी को टिक करूँगा लेफ्ट साइड में और राइट साइड में, ठीक है। अगर मुझे फ़ोन नंबर ऐड करना है तो मैं फ़ोन नंबर को टिक करूँगा लेफ्ट साइड में और राइट साइड में। अगर मुझे स्टेट चाहिए तो मैं स्टेट को भी क्लिक करूँगा लेफ्ट साइड में और राइट साइड में, ठीक है। तो जो भी आपको ऑप्शन चाहिए इसमें का उस पर आपको क्लिक करना है और बाद में आपको नीचे आकर इसको सेव ऑल करना है, दैट्स ऑल. इतना आप कर देंगे तो जब भी कोई आपके zoom meeting को रजिस्टर करना चाहेगा तो उसको पहले उसका नाम, नंबर, ईमेल आईडी, सिटी, ये सारी चीज़ें भरनी पड़ेगी और वो सारी चीज़ें आपके पास रिकॉर्ड होगी zoom में। ओके, सो वो सारी चीज़ें आप कहाँ पे देख सकते हो ये हम अगले वीडियो में देखेंगे, बिकॉज अगर इसी वीडियो में बताएं तो ये वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, ठीक है। सो मैं अगले वीडियो में आपको वो बताऊंगा कि वो जो डेटा है वो आप कहाँ से निकाल सकते हो। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपको जब भी शेयर करना है तो ये वाला जो लिंक है इसे कॉपी कीजिए और इस लिंक को शेयर कीजिए किसी के भी साथ, तब आपको क्या होगा कि एग्जैक्ट वो अच्छे तरीके से रजिस्टर कर पाएगा। वैसे दूसरा ऑप्शन आपके पास ये है, कॉपी इनविटेशन करके भी आप इसको शेयर कर सकते हो। इसको कॉपी इनविटेशन करो, ये कॉपी मीटिंग इनविटेशन करो और इसको भी आप शेयर कर सकते हो, ठीक है। जो भी आपका मीटिंग आईडी है वो यहाँ पे दिखता है, आपका जो पासकोड है वो यहाँ पे दिखता है, ठीक है। सो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आपको और कौन से विषय पे वीडियो चाहिए प्लीज़ कमेंट बॉक्स में हमें बताइए, और ये जो वीडियो हम आपको दे रहे हैं ये आपको पसंद आ रहा है या नहीं वो भी हमें कमेंट बॉक्स में बताइए, ठीक है। Thank you so much. अगले वीडियो में मिलते हैं और, और कुछ जानकारी आपको देते हैं। Thank you so much.